दोस्तों, इस चैनल पर मैंने MS Excel के बहुत सारे tips and tricks के वीडियोस अपलोड किए हैं, जिनकी मदद से आप अपनी excel स्किल को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जा सकते हैं और excel में किसी भी मुश्किल काम को बड़ी ही आसानी से कर सकते हैं। तो अगर आप हमारे excel tips के सभी वीडियोस देखना चाहते हैं तो लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिल जाएगा। आप उस लिंक पर क्लिक करके हमारे सभी excel tips के वीडियोस देख सकते हैं। बात करें इस वीडियो की तो इस वीडियो में आप सभी के लिए लेकर आया हूं MS Excel की टोटल 6 tips and tricks. ये सभी tips and tricks बहुत छोटी-छोटी हैं, लेकिन आपके मुश्किल काम को बड़ी ही आसानी से कर सकती हैं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करना और इसी तरह के यूजफुल वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए चलिए शुरू करते हैं अपना आज का ये वीडियो। Excel में हमारे पास कुछ इस तरह का डेटा है। हम इस डेटा का क्वार्टर वाइज टोटल दिखाना चाहते हैं। तो क्वार्टर वाइज टोटल दिखाने के लिए हमने यहाँ पर ये ब्लैंक सेल छोड़े हुए हैं, इन्हीं में हमें अपना क्वार्टर वाइज टोटल दिखाना है। तो क्वार्टर वाइज टोटल दिखाने के लिए हम क्या करेंगे, हम यहाँ से अपना ये पूरा डेटा सिलेक्ट कर लेंगे जहाँ से हमारी वैल्यू स्टार्ट हो रही है। यहाँ पर टेक्स्ट का सिलेक्शन नहीं करना है, सिर्फ वैल्यू का सिलेक्शन कर लेना है। इसके बाद हम अपने कीबोर्ड से F5 button press करेंगे तो यहाँ पर गो टू की विंडो आ जाएगी। इसके बाद हमें जाना है स्पेशल में, यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ से हम ब्लैंक चूज करेंगे, ओके पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर जितने भी ब्लैंक सेल होंगे ये सभी सिलेक्ट हो जाएंगे। इसके बाद आपको इस सीट में कहीं पर भी क्लिक नहीं करना, आपको सिंपली अपने कीबोर्ड से ऑल्ट और इज इक्वल टू बटन एक साथ प्रेस कर देना है तो यहाँ पर आपका क्वार्टर वाइज टोटल निकल के आ जाएगा। इसके बाद अगर आप ये आपने जो टोटल किया है इसमें अगर आपको किसी भी तरह की फॉर्मेटिंग करनी है तो आपको शीट में कहीं पर भी क्लिक नहीं करना। आप होम टैब में जाइए और यहाँ से आप जो भी फॉर्मेटिंग करना चाहें आप इजीली यहाँ पर फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। अगर आपको फॉन्ट का कलर चेंज करना है तो आप यहाँ से फॉन्ट का कलर वगैरह चेंज कर सकते हैं। तो फिलहाल मेरे हिसाब से ये परफेक्ट है। दोस्तों, अगर आप Excel में रनिंग टोटल निकालना चाहते हैं तो इसके लिए आप सम फार्मूला का भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर ये हमारी मंथ वाइज सेल फिगर है, हमें इसका रनिंग टोटल यहाँ पर निकालना है। तो इसके लिए हम इस सेल में आएंगे, इज इक्वल टू का साइन लगाएंगे, टाइप करेंगे सम, ब्रैकेट ओपन करेंगे। इसके बाद हमें इस सेल पर क्लिक कर देना है क्योंकि यहीं पर हमारी वैल्यू है। इसके बाद हम यहाँ पर कॉलन का साइन लगाएंगे, शिफ्ट और कॉलन बटन एक साथ प्रेस करेंगे तो यहाँ पर ये कॉलन आ जाएगा। तो अभी आप देख सकते हैं बी टू कॉलन बी टू। तो अभी हमें क्या करना है, यहाँ पर जो पहले वाला बी टू है इसे हमें यहाँ से लॉक कर देना है। तो लॉक करने के लिए हम क्या करेंगे, बी और टू इन दोनों के बीच में क्लिक करेंगे। इसके बाद हम अपने कीबोर्ड से एफ फोर बटन प्रेस कर देंगे तो यहाँ पर डॉलर का साइन आ जाएगा, डॉलर बी डॉलर टू, इस तरह से आप चाहें तो मैनुअली भी लिख सकते हैं। इसके बाद ब्रैकेट बंद करेंगे, एंटर प्रेस कर देंगे। इसके बाद हम इस फॉर्मूला को बाकी सभी सेल में अप्लाई करेंगे। तो इसके लिए हम इस सेल के एच पर आएंगे, यहाँ पर डबल क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो हमारा रनिंग टोटल है ये निकल के आ चुका है।
दोस्तों, अगर आप excel में रैंकिंग निकालना चाहते हैं तो इसके लिए आप रैंक फार्मूला यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर हमने कुछ स्टूडेंट के मार्क्स लिखे हैं परसेंटेज में, हम इनके बेसिस पर इनका रैंकिंग निकालना चाहते हैं। तो इसके लिए हम इस सेल में आएंगे, इज इक्वल टू का साइन लगाएंगे, टाइप करेंगे रैंक, ब्रैकेट ओपन करेंगे। यहाँ पर जो फॉर्मूले का सिंटेक्स है ये भी आ चुका है। तो पहले हमें नंबर सिलेक्ट करना है, तो इसके लिए हम यहाँ 87% पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर हमें कोमा लगाना है। इसके बाद अगला आर्गुमेंट है रेफरेंस का, तो इसके लिए हमें इन सभी सेल का सिलेक्शन कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर हमें इस रेंज को लॉक करना होगा क्योंकि इस फॉर्मूला को हम बाकी सभी सेल में पेस्ट करने वाले हैं। तो रेंज को लॉक करने के लिए हम अपने कीबोर्ड से F4 button press करेंगे तो यहाँ पर ये जो पूरी रेंज है ये लॉक हो जाएगी, फ्रीज हो जाएगी। इसके बाद हम यहाँ ब्रैकेट बंद करेंगे, एंटर प्रेस कर देंगे तो यहाँ पर 87 का रैंकिंग आ रहा है 2। अब हमें इस फॉर्मूला को बाकी सभी सेल में पेस्ट कर देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सभी स्टूडेंट की यहाँ पर रैंकिंग निकल के आ चुकी है। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, अगर आप हमारे पेड कोर्सेज करना चाहते हैं तो इसके लिए आप हमारी Website www.mylivesupport.in पर विजिट करके हमारे पेड कोर्सेज कर सकते हैं। ये सभी कोर्सेज ISO सर्टिफाइड हैं और कोर्स कंप्लीट करने के बाद आपको यहाँ पर ISO सर्टिफाइड सर्टिफिकेट भी मिलेगा। बाकी दोस्तों, हमारे सभी पेड कोर्सेज पर एक खास ऑफर चल रहा है जिसमें कि आपको 30% का एडिशनल Discount मिल जाएगा। Discount लेने के लिए आपको Coupon Code में MLS30 यूज़ करना है और आपको मिल जाएगा 30% का इंस्टेंट Discount. बाकी अधिक जानकारी के लिए आप इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट चेक करें और हमारी साइट पर विजिट करें। अब बढ़ते हैं अपने मेन टॉपिक की तरफ। दोस्तों, excel में हमने कुछ स्टूडेंट के मार्क्स लिखे हैं। हम यहाँ पर ये चाहते हैं कि जिस भी स्टूडेंट के मार्क्स 32 या उससे कम आए उसके सामने फेल लिखकर आ जाए और जिस भी स्टूडेंट के मार्क्स 33 या उससे ज़्यादा आए उसके सामने पास लिखकर आ जाए। तो इसके लिए हम यहाँ पर यूज़ करेंगे इफ फार्मूला। इफ फार्मूला लगाने के लिए हम इस सेल में आएंगे, इज इक्वल टू का साइन लगाएंगे, टाइप करेंगे इफ, ब्रैकेट ओपन करेंगे। तो यहाँ पर फॉर्मूले का सिंटेक्स ओपन हो चुका है और यहाँ पर पहला आर्गुमेंट है लॉजिकल टेस्ट, तो इसके लिए हम इस सेल पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद हम यहाँ पर ग्रेटर देन और इज इक्वल टू का साइन लगाएंगे। अब हम यहाँ पर लिखेंगे 33। इसके बाद हम यहाँ पर लगाएंगे कोमा। तो यहाँ पर जो अगला आर्गुमेंट है वैल्यू इफ ट्रू का, ये आ चुका है। अब इस फॉर्मूले में जो हमने कंडीशन लगाई है इस कंडीशन को भी हम समझ लेते हैं ताकि आपका किसी तरह का डाउट ना रह जाए। तो यहाँ पर हमने कंडीशन क्या लगाई है, अगर ये वाली वैल्यू बड़ी हो या बराबर हो 33 के तो आप यहाँ पर क्या दिखाना चाहेंगे।
तो यहाँ पर हम पास दिखाना चाहेंगे तो इस आर्गुमेंट के लिए हमारा यहाँ पर टेक्स्ट आएगा पास। बाकी आप जो भी टेक्स्ट यहाँ डिस्प्ले करना चाहते हैं उसे आपको डबल कोट्स में लिखना होगा। तो यहाँ पर हम पास दिखाना चाहते हैं तो इसके लिए हमें पास को भी डबल कोट्स में लिखना होगा। तो हम यहाँ शिफ्ट और डबल कोट बटन प्रेस करेंगे, यहाँ पर डबल कोट्स आ जाएगा। इसके बाद हम यहाँ पर लिखेंगे पास, इसके बाद दोबारा से डबल कोट्स लगाना होगा। इसके बाद यहाँ पर ये जो आर्गुमेंट है ये भी कंप्लीट हो चुका है। अब इसके आगे बढ़ने के लिए हमें कोमा लगाना होगा। तो यहाँ पर जो अगला आर्गुमेंट है वैल्यू इफ फॉल्स का, ये आ जाएगा। इसका मतलब ये है कि यहाँ पर आपने जो कंडीशन लगाई है, अगर ये कंडीशन यहाँ पर ट्रू नहीं होती, अगर ये कंडीशन यहाँ पर सही नहीं होती तो आप यहाँ क्या दिखाना चाहेंगे? तो हम यहाँ पर फेल दिखाना चाहेंगे। तो फेल को भी आपको यहाँ डबल कोट्स में लिखना होगा, तो इसके लिए हम डबल कोट्स लगाएंगे। इसके बाद F A I L double quotes दोबारा से लगाएंगे। तो यहाँ पर जो फॉर्मूला है ये कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद हम यहाँ पर ब्रैकेट बंद करेंगे, शिफ्ट और ब्रैकेट बटन दबाएंगे, ब्रैकेट बंद हो जाएगा। अब इस फॉर्मूला को हम एक बार दोबारा समझ लेते हैं। तो यहाँ पर हमने मेंशन किया है अगर इस सेल में मौजूद वैल्यू बड़ी हो या बराबर हो 33 के तो यहाँ पर पास लिख कर आ जाए, अगर ऐसा नहीं होता तो फेल लिख कर आ जाए, राइट। तो यहाँ पर फॉर्मूला कंप्लीट हो चुका है, एंटर प्रेस कर देंगे तो यहाँ पर पास लिख कर आ जाएगा। इसी फॉर्मूला को बाकी सभी सेल में पेस्ट करने के लिए हम इस सेल के एच पर आएंगे, डबल क्लिक कर देंगे तो ये फॉर्मूला बाकी सभी सेल में अप्लाई हो जाएगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं जिसके नंबर यहाँ 32 आए हैं उसके सामने फेल लिख कर आ चुका है, और जिसके भी मार्क्स यहाँ पर 33 होंगे उसके सामने यहाँ पर पास लिख कर आ जाएगा, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं। बाकी यहाँ पर आप जो भी वैल्यू चेंज करेंगे उसके अकॉर्डिंग आपका यहाँ पास फेल चेंज होता जाएगा। जैसे कि मैं यहाँ 25 करूँगा तो यहाँ पर ऑटोमेटिक फेल लिख कर आ जाएगा। अगर मैं यहाँ पर 33 करूँगा तो भी पास लिख कर आएगा, अगर मैं यहाँ 30 कर दूंगा तो यहाँ पर फेल लिख कर आ जाएगा, राइट। दोस्तों मान के चलिए excel में आपके पास कुछ इस तरह की लिस्ट है। इस लिस्ट में से आप फर्स्ट नेम को रखना चाहते हैं, बाकी लास्ट नेम को आप रिमूव करना चाहते हैं, तो इसके लिए आप रिप्लेस कमांड का यूज़ कर सकते हैं। रिप्लेस कमांड में हम वाइल्ड कैरेक्टर का यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले आपको करना यह है कि आपको अपने डेटा का सिलेक्शन करना है। इसके बाद आप अपने कीबोर्ड से कंट्रोल और एच बटन एक साथ प्रेस करेंगे, यहाँ पर फाइंड एंड रिप्लेस की विंडो आ जाएगी और यहाँ पर रिप्लेस की कमांड एक्टिवेट हो जाएगी। अब हमें आना है फाइंड what में, यहाँ पर हमें देना है स्पेस। इसके बाद हमें यहाँ पर एस्टरिस्क यानी मल्टीप्लाई का साइन लगाना है। इसके बाद हम यहाँ रिप्लेस ऑल पर क्लिक कर देंगे, यहाँ से हमें ओके कर देना है और यहाँ से क्लोज कर देना है। तो यहाँ पर आप देखेंगे जो लास्ट नेम था वो इस लिस्ट में से रिमूव हो चुका है।
अब मान के चलिए excel में आप इस लिस्ट में से लास्ट नेम को रखना चाहते हैं और फर्स्ट नेम को रिमूव करना चाहते हैं, तो इसके लिए आप अपने इस डेटा का सिलेक्शन करेंगे, कंट्रोल और एच बटन एक साथ प्रेस करेंगे, फाइंड what में आएंगे, यहाँ पर जो कुछ भी होगा उसे आपको डिलीट कर देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर एस्टरिस्क का साइन लगाना है, इसके बाद स्पेस देना है। तो अभी हम पहले मेथड का उल्टा कर रहे हैं। इसके बाद हम यहाँ रिप्लेस ऑल पर क्लिक कर देंगे और इसके बाद यहाँ से ओके पर क्लिक कर देंगे, क्लोज कर दीजिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो हमारा लास्ट नेम है वो यहाँ पर दिखाई दे रहा है, जो फर्स्ट नेम था वो रिमूव हो चुका है। दोस्तों अगर आप excel में किसी टेक्स्ट को अपर केस में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो इसके लिए आप फॉन्ट स्टाइल का यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर ये जो सभी टेक्स्ट हैं ये प्रॉपर केस में हैं, हम इन्हें अपर केस में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो इसके लिए हम यहाँ पर इस पूरे डेटा का सिलेक्शन करेंगे। इसके बाद हम जाएंगे फॉन्ट में, यहाँ पर हम क्लिक कर देंगे। इसके बाद हम स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको बहुत सारे ऐसे फॉन्ट मिल जाएंगे जिनकी मदद से आप अपने टेक्स्ट को अपर केस में कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर ये कैस्टलर फॉन्ट है, इसकी मदद से भी आप अपर केस में कन्वर्ट कर सकते हैं। बाकी स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो यहाँ पर भी आपको ये फॉन्ट मिल जाते हैं, इनकी मदद से भी आप अपर केस में कन्वर्ट कर सकते हैं। बाकी आप स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको और भी फॉन्ट स्टाइल मिल जाएंगे जिनकी मदद से आप अपने किसी भी लोअर या प्रॉपर टेक्स्ट को अपर केस में कन्वर्ट कर सकते हैं। फॉन्ट स्टाइल अप्लाई करने के लिए आपको सिंपली फॉन्ट पर क्लिक कर देना है, फॉन्ट स्टाइल अप्लाई हो जाएगा। उम्मीद है आप सभी को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करना। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना अगर आप इसी तरह के यूजफुल वीडियोस देखना चाहते हैं। बाकी अगर आप टेलीग्राम का यूज़ करते हैं तो आप हमें टेलीग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जल्दी मिलेंगे एक और यूजफुल वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।